गैस्ट्रों इंट्स्टाइनल अलसर्स यानि के पेट अते अंत्रियां दे विच होन वाले अलसर ते जखम बारे असी पहला भी गल कर चुके हैं इस चैनल दे पहला वीडियो जो मजूद ने जिनना दे विच पेट अते अंतडियां दे उपर ले हिस्स है खाने वाली नाली दे वेच होन वाले जखमा बारे असी कैदा वीडियो बना के उन्हादा डाइट प्लैन भी तो आज नाल सांजा कर चुक्के हैं अज आपा हॉन गल करनी है अंतर यहां दे अखीरले हिस्षेच होन वाले जखमा बारे इन्हों असी रेक्टल अलसर भी केदाने न्हों असी पॉलल अलसर भी केदाने यहां जदो इस टॉपिक दे उत्ते आप गल करांगे ता एस दे नाल नाली अल्सिरेटिव कोलाइटस, इरिटेवल या इन्फलेमेटरी बावल डिजीज, इन्फलेमेटरी बावल सिंड्रोम दी भी गल कीती जाओ होन तो जडी प्लेलिस्ट दे विच अग्गे असी वीडियोज शुरू करन जा रहे हैं, एस सारियां ही इन्फलेमारियां दे नाल रिलेटड है, तो अगर तो उसी इन्फलेम दे विच्छ फसे होए हो, या इन्फले विच्छ चुटकारा पौना चौन दे हो, लेकिन तो आन ब्मारियां बारे ही चर्चा करनी है, तो इदे बारे जानन वास्ते, चैनल देनाल, जोस्तो रेक्टल अलसर्स, कोलन अलसर्स या इन्फलेमेटरी बावल डिजीज या अलसरेटिव कलाइटस वरगी है जिडियां बिमारिया ने, जिनना मेरा तजर्बा होन तक हैगा, या इस फीड़् दे विच काम करन देनाल, मेरा तजर्बा यह कहनदा है कि या काफी सारियां जिडियां अहे बिमारियां ने न, ए छेती किते साधी ग्रिप विच उओंदि जिरूरी है ए चीज समझदी के दो प्रकार्दियाँ प्रोब्लम्स हो सब दिया ने, एक नू असी कहने या acute, acute दा मदलब आया जेडी प्रोब्लम तू आनो शुरू होया नो तैन्मी ने तो अंदर अंदर दा समा होया या, तो एक प्रोब्लम आसी जिनू कहता ने है chronic, यानि कोई में नू भी पेशेंट्स देनाल गल करदा नां ते मिनों यही दस देने उ हो कोई कहानधा दा मिनों 6 मीन, तो पेट दी प्राइबलम हो रही है कोई मिनों साल तो प्राइबलम हो रही है कोई कहल्ता मिनों January 9 सर दे विच्छ क्रोनिक दे अक्यूट दो में तरह दे केसस जडेने वो लगबग ब्राबर ब्राबर जयेने ठीक है एस प्रॉब्लम नो डाइगनोस करना इना ओखा क्योंगा क्योंगा क्योंकि ए प्रॉब्लम सिर्फ उधू डाइगनोस हुंदी है जदू असी किसे गैस्ट दोकटर को जाके एक कलोनोस कोपी करने क्लोनोस कोपी दा मतल्ब ए एक वायर कैमरे दे नाल टो आडे पेट दे विच जड़ाया तो आडे कोलन रसते था नी एक केमरा पाके देख्या जानदाया उधो एई है प्रॉब्लम कनफर्म होनों बहुत है जिननी देर ताके problem confirm नहीं होएगी उनी देर देर कोई भी medicine खानी कोई भी diet ले ले लेनी ए नेरे देवेचे तीर मारन दे समान अगर तुसी पेट दी किसे परशान नहीं तो पिछले कुछ महीं नया तो यहां लंबे समय तो जूज रहे हैं बहुत जरूरी है भी तुसी अपने पेट दी ना सिर्फ अल्ट्रा साउंड या सिटी स्कैन करवाओ बलके endoscopy या क्लोनोस्कोपी कराके वी जरूर एक बारी देखनी चाहिए ते साथी problem ताके proper diagnose होगे सोधा तोधा proper लाज का सुखी है अगर तुसी मेरे चैनल दे नाल पहला तो जुड़े हो तो तुसी जरूर देख्या होएगा के साथे चैनल ते वीडियो पहुंड़ दा format किस पर कारदा है पहला आसी disease बारे डिस्कस करदे या ओधी pathophysiology याणि के ब्रमारी सानों लग दी कितना है फिर आपा डिस्कस करदे भी कितना ओस ब्मारी वद दीया होली होली स्टेज बाई स्टेज करके फिर कुछ ब्रीफ जी गल आपा मेडिसन दे बारे भी करदे है एंड फिर एंड दे विचाजन दाया तो आडे डाइट दे प्रेज, खराक सबंदी प्रेज जिना उपर असी विशेश तोर दे उपर डिटेज से समझाई दा आप मारी यां वी एससे ही तरीके दे नाल तो आडे डिस्कस कीती है जानगी है पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन दे द्वारा तो देट तो आननों बेटर समझ आ सके इस वेडियो प्लेडिस्ट ने शुरू करने तो पहला मैं आपने सारे सरोत्यान वेके छोटी जी बेंती करनी चाना एट टॉपिक अलसरेटिव कलाइटर्स, रेक्टल अलसर, इंफ्लेमेटरी बावर डिजीज, क्रोंस डिजीज एट टॉपिक बहुत कॉंप्लिकेटेड है एट इस तो जादा कॉंप्लिकेटेड एट प्रॉब्लम हावी असी इनों कठाई को प्रेजिंटेशन दे वेचे कर दे पहे हो ज्यादा टाइम तो आटा नहीं लिया जाएगा लेकिन स्लोव पेस्टे विच में चौनावी एककारी में तो आधिनाल सारे पॉइंट्स डिसक्स करला पहलना बमारी बारे उस्तो बाद डाइट बारे प्लस इना दी डाइट प्लस इना प्रॉब्लम्स वास्ते डाइट चार्ट यह पूरी प्लेइलिस्ट दे एंड विच दता जाओगा इस प्लेइलिस्ट दे विच कोल पांज वीडियो जो के अपा लडी सेर ही दिखनिया ने सो चलो दोस्तो प्रेजेंटेशन नो शुरू करिये ते चैनल ना जुड़े रो जे तुसी पहली बार चैनल ते आयो तो चैनल नो सब्सक्राइब करना ना पुलियो फेस्बुक ते इंस्टाग्राम दे उपर मेरा पेज अरुडाई निट्रिशन नो फॉलो करना ना पुल चोट अज एक टॉपी का क्रोंस डिजीज था क्रोंस कोलाईटस भी सम्टाइम्स कैदन देया उनो वह आप आए दे विच्छी डिस्कस कर लेना है ए प्रेजेंटेशन प्रेजेंटेशन से नालो लंबी होएगी सो इनो जादा पार्ट्स दे विच्छ डिवाइड करके चै ठीक है जी तो लेट्स टार्ट पहला दे अपा यह देखिए के रेक्टल अलसर हुंदा की है ठीक है तो जिवें के तुसी देख साकते हैं यह साधी वड़ी आंतरी है ठीक है लाज इंटस्टाइन जिनू कहने है एदा जो अखीरला हिस्सा जो इतने मार किता होया या ठीक ह एसे नो इतने जूम करके दखाया गया है यह लास्ट पार्ट जिडाया यह नो असी रेक्टम के नहीं है जो तो साधी बॉडी देवेच टूल बन देए टौलेट बन दीए ते ओ लास्ट देवेच इतनो पास होके साधी बॉडी जो बार निकल गया ठीक है तो अगर इस ए या अगर एस संकेत सानु देखन नों मिल देया तेदा मतलब रेक्टल अलसर हो सागता तो पहला हो गया अगर तो आनू स्टूल पास करन तो बाद इनकम्प्लीट पास यानिके एक तरह दी सैटिस्फेक्शन देड़ी तो अनू लगदा भी हजे भी स्टूल जेड़ाया वो पूरी तरह में पास नहीं कीता ठीक है अगर तो आनू एफ फीलिंग हो दी है तो वह एक रेक्टल अलसर नहीं आ रही है याँ फेर रेक्टल पे ठीक है तो ए सारे शंवदेया कि अगर सानों रिकाल अलसर िहाए तो इन्हें रेक्टल अलसर ते कौज कीकी होसकदेया कीकी कारण हो सकदेया सो पहला कारण ता देखो constipation हो गया, पहला कारण constipation, देखो उन constipation symptom दे विच भी आ रहे है सी ते cause दे विच भी आ रहे है सी, ठीक है, constipation या hardening of stool, यानि कि जदो टॉयलेट साथे बंदी या body दे विच, जदो उसी उन्हों पास कर दे हैं, टॉयलेट कर दे हैं, वो बहुत ज़्यादा हार्ड होंदा है, और बहुत ज़्यादा painful होंदा है, और बहुत ज़्यादा सान्हों जोर भी लगाना पेंदा, stool पास कर द ये सारे symptom भी ने rectal ulcer दे, ठीक है, तो दोना चीज़ जानों अपा नाल नाल लेके, नाल नाल ही समझके चलना है, ठीक है, तो अगर constipation कब ज़्यादा है, या इस तो बाद इदे करके, अगर straining होंदी है, बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है, या फिर अगर rectal prolapse हो ज़्यादा है, ठीक है, रेक्टल prolapse दा मतलब यह होंदा है, कि साड़े muscles जड़े ने, वो इनने ज़्यादा जोर लगान दे करके, साड़े ज़्यादा रेक्टम बाला हिस्सा है, वो साड़ी बाडी चो बाहर आजन दा है, ठीक है, स्ट्रेच हो ज़्यादा है, बहुत muscles के दने, वो uncoordinated ने, uncoordinated मतलब उना दी movement जड़ी है, वो एक सारता विच नहीं हो रही, ठीक है, वो दे करके भी जड़ाया, muscles दी movement या, muscles नो होन वाले, blood flow दी movement जड़ी है, वो disrupt हो सक दी है, ठीक है, ज़्यादे करके रेक्टरल ulcer हो सकदा, एंड लास्ट विच लिखिया होया है, जी, inflammatory bowel disease, इन्हों से irritable bowel disease भी कहा दने है, irritable bowel syndrome भी इन्हों क्या जा सकदा है, एसे दे विच ही ulcerative colitis, ते Crohn's disease, एदे ही अंडर अंदे है, जो के यहाँ सारा कुछ टिड़ाया, वो एस presentation दे विच डिसकस करना है,